इस लेक्चर में मंकी पॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जो प्री और मेंस दोनों के लिए Important है। मंकी पॉक्स एक डिसीज है, बीमारी है। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए आई क्योंकि यूएस गवर्नमेंट ने कुछ सर्विलेंस स्टार्ट किया है, निगरानी स्टार्ट की है कि जो लोग नाइजीरिया से, नाइजीरिया एक कंट्री है, कहाँ पे ये भाई साहब अफ्रीका में एक कंट्री है, ये नाइजीरिया आपकी ये वाली दिखाई दे रही है आपको, पेन चेंज कर लेता हूँ मैं, ये वाली है नाइजीरिया। नाइजीरिया से अमेरिका में कुछ लोग आ रहे हैं और नाइजीरिया में ये बीमारी फैल रही है, मंकी पॉक्स नाम का वायरस है, ये फैल रहा है। तो वहाँ से जो इन्फेक्टेड पर्सन यहाँ यूएस में तो नहीं आ रहे, इसलिए सर्विलेंस बढ़ा दी है यूएसए ने, इसलिए न्यूज़ में आई। तो इसके बारे में डिटेल से पढ़ लेते हैं। ये एक वायरल जूनोटिक डिसीज है। वायरल का मतलब वायरस से होती है, जैसे मान लो मलेरिया पैरासाइट से होता है, कोविड नाइन्टीन भी वायरस से होती है, टीबी जैसे बैक्टीरिया से होता है, इस तरह से ये वायरस से होती है। तो ये यूपीएससी सिर्फ इतना चेंज कर देता है, बैक्टीरियल डिसीज है तो गलत हो जाएगा, तो वायरल से होती है, ये याद रखना है। वायरल जूनोटिक डिसीज है। जूनोटिक का मतलब वो होता है ऐसी बीमारी जो एनिमल से ह्यूमन में आती है, जानवरों से ह्यूमन में आती हैं, मानवों में आती हैं, उसे जूनोटिक डिसीज बोलते हैं। और ये बीमारी में जो क्या है, पॉक्स लाइक डिसीज है, जैसी माता निकल जाती है ना, पहले एक स्मॉल पॉक्स नाम की बीमारी थी जो इरेडिकेट हो चुकी है अभी हमारे पूरे वर्ल्ड से ही 1980 में ही। तो ये स्मॉल पॉक्स जैसी माता होती थी, इस तरह से ही ये होती है बंदरों में, मंकीज़ में, बंदरों में देखी थी जाती है। और इसी की वजह से जो बंदरों में देखी गई सबसे पहले, तो मंकी पॉक्स नाम रख दिया इसका, क्योंकि स्मॉल पॉक्स थी जो छोटी माता, उसकी तरह के इसमें सिम्टम दिखते थे, मतलब लक्षण होते थे, इसी तरह से मंकी पॉक्स इसका नाम रख दिया। और ये नाइजीरिया के लिए एंडेमिक है, मतलब नाइजीरिया में बहुत ज़्यादा केस हो रहे हैं इसके। और इस तरह का कुछ वायरस होता है इसका, monkey pox virus, monkey pox virus से ही होती है। और जो पॉक्स विरिडा फैमिली का एक ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस है, उसी का ही मेंबर है ये वायरस। ये कौन सी फैमिली से याद ना भी रहे तो कोई Important नहीं है, बस इतना याद रखो कि वायरस से होती है बीमारी। और इसका नेचुरल होस्ट कौन है अभी तक अनडिफाइंड है, मतलब कहाँ से बीमारी कैसे आई, कहाँ से, कुछ नहीं पता अभी, कोई नहीं पता इसका। लेकिन हाँ, ये सिर्फ बंदर में ही नहीं देखी गई है, बहुत सारे और भी एनिमल में देखी गई है, मंकीज़ के अलावा और सारे एनिमल में भी देखी गई है, जैसे मंकी में, एप्स में, बहुत सारे रोडेंट, रोडेंट होते हैं कुतरने वाले जो प्राणी होते हैं, जैसे रैट, चूहा, चूहा कुतरता है ना, उन्हें रोडेंट बोलते हैं, या माइस हो गया, या फिर सुक्रेल, सुक्रेल मतलब गिलहरी, या फिर प्रेरी डॉग्स हो गया, रैबिट हो गया, रैबिट मतलब खरगोश। तो ऐसे प्राणियों में भी देखी जा चुकी है, ऐसे एनिमल्स में भी है। आउटब्रेक कब होती है, देखो फर्स्ट टाइम ये रिपोर्ट की गई 1958 में, और कहाँ पे पहली बार देखी गई, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, एक कंट्री है भाई साहब अफ्रीका में ही, ये है आपका डेमोक्रेटिक ऑफ रिपब्लिक कॉन्गो, ये वाला, ये वाला है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। इस कंट्री में सबसे पहले देखी गई अफ्रीका में ही, पहले मंकीज में, और उसके बाद ह्यूमंस में देखी गई 1970 में, वो भी इसी कंट्री में, कॉन्गो में, कॉन्गो में ही मानव में सबसे पहले डिटेक्ट की गई, देखी गई है। 2017 में नाइजीरिया ने इसका लार्जेस्ट आउटब्रेक देखने को मिला, नाइजीरिया में बहुत ज़्यादा केस फैल गए इसके लगभग चालीस साल बाद।
पहले देखी तो गई थी 1970 वगैरह में, ये ह्यूमंस में बहुत ज़्यादा केस हो गए, फिर नाइजीरिया में और और भी वेस्ट और सेंट्रल अफ्रीकन कंट्रीज है उसमें भी बहुत सारे केस हुए हैं। सिम्टम क्या होते हैं इसके, लक्षण क्या होते हैं जब ये बीमारी होती है? देखो बॉडी पर रैश हो जाते हैं, लाल लाल से निशान हो जाते हैं, चिकन पॉक्स की तरह दिखाई देते हैं वो, जैसे चिकन पॉक्स में हो जाते हैं। फीवर, मेलेज, हेडेक होता है मंकी पॉक्स में, और जो बुखार, बेचैनी और ये सिर दर्द होता है, जैसा चिकन पॉक्स में होता है ना, उससे ज़्यादा सीवियर होता है, उससे ज़्यादा खतरनाक होता है। इसमें चिकन, चिकन पॉक्स में जितना होता है उससे ज़्यादा मंकी पॉक्स में ये बुखार वगैरह तेज़ रहता है। तो किस तरह के रैशेज हो जाते हैं, इस तरह के देखो हो जाते हैं बॉडी पे, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये रैशेज ये हो जाते हैं फोड़े से, छोटी छोटी फुंसियाँ पूरी बॉडी पे। अर्ली स्टेज में क्या है, मंकी पॉक्स को स्मॉल पॉक्स से अलग किया जा सकता है, डिस्टिंग्विश किया जाता है, क्योंकि इसमें लिम्फ ग्लैंड होते हैं जो ज़्यादा एनलार्ज हो जाते हैं। जो फोड़े दिखाई दे रहे हैं ना आपको, ये ज़्यादा बड़े हो जाते हैं इसमें मंकी पॉक्स में, और स्मॉल पॉक्स में थोड़े छोटे होते हैं। तो इस तरह से इसको डिफ्रेंशिएट यानी कि अलग किया जा सकता है, अंतर किया जा सकता है इसमें। ट्रांसमिशन कैसे होता है इसका? ट्रांसमिशन मतलब कैसे फैलता है ये आगे। देखो प्राइमरी जो इन्फेक्शन होता है वो तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में, मान लो किसी मंकी कोई बीमारी हुई है उसके कॉन्टैक्ट में कोई भी आया, जैसे ब्लड, उसके ब्लड से कोई छू लिया, या बॉडीली फ्लड निकलता है, कोई लार निकलती है मुंह से उसको छू लिया, या लीजन, लीजन कुटेनियस और मुकोसल लीजन, लीजन का मतलब होता है घाव, जैसे घाव हो जाता है बॉडी पे, उससे जो पस निकलता रहता है ना स्किन पे, कुटेनियस का मतलब है स्किन, आपकी त्वचा पे या किसी पे घाव हो गया उससे पस मवाद निकलती रहती है, उसके इन्फेक्शन हो, उसके कॉन्टेक्ट में आया कोई तो उससे हो जाता है प्राइमरी इन्फेक्शन, इस तरह से होता है। और इनडायरेक्टली ऐसे भी हो सकता है, मान लो ईटिंग इन इनएडुकेटली कुकड मीट, मान लो किसी जंगली जानवर की मीट खाई है, जैसे चाइना में चूहे की भी मांस खा जाते हैं, तो वो अच्छी तरीके से नहीं पकाया हुआ है तो भी वो हो सकता है कि उसको मान लो चूहे को हो रखा है मंकी पॉक्स, तो उसको भी हो सकता है आदमी को जिसने खाई है मांस। ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन भी हो सकता है इसका। Can result from close contact, अगर मान लो किसी एक आदमी को हो रहा है और किसी क्लोज कॉन्टैक्ट में आए, मान लो उसकी सांस, सांसों से क्या है, जब सांस निकलती है मुंह से तो उसमें मॉइस्चर निकलता है, तो जैसे ही वो मॉइस्चर मान लो आपकी किसी की बॉडी में आ गया, किसी दूसरे आदमी की बॉडी में, तो उसको भी हो सकता है। या स्किन लीजन के कॉन्टैक्ट में आया, स्किन लीजन का मतलब स्किन पे कोई घाव हो रखा है और उस घाव को टच कर ले दूसरा आदमी, तो तब भी ये हो सकता है, समझ गए हो। तो इस तरह से फैल सकता है। ट्रांसमिशन क्या है, और तरह से भी हो सकता है, इनोक्यूलेशन से भी हो सकता है। इनोक्यूलेशन मतलब टीकाकरण करना, इंजेक्शन लगा दिया, उस इंजेक्शन को दूसरे को लगा दिया, इन्फेक्टेड के लगाने के बाद दूसरे पर्सन को, तब भी हो सकता है। या प्लेसेंटा, प्लेसेंटा बोलते हैं गर्भनाल को, इसके जरिए भी हो सकता है दूसरे आदमी में या किसी के बंदर में भी, दूसरे प्राणी में, जीव में। वनरेबिलिटी क्या है, मतलब कमजोरी क्या है, जैसे मान लो दस आदमी को हुआ तो उनमें से एक आदमी मर जाता है इस मंकी पॉक्स डिसीज के कारण। ट्रीटमेंट और वैक्सीन क्या है, देखो मंकी पॉक्स के लिए पर्टिकुलरली ना तो कोई दवाई है और ना ही कोई वैक्सीन है।
फिर ठीक कैसे करते हैं? सिम्टम को ठीक करते हैं। जैसे बुखार हुआ तो बुखार की दवाई दे दी, वो रैसिज हुए रैसिज ठीक करने की दवाई दे दी। कोई स्पेशल मंकी पॉक्स की टैबलेट वगैरह नहीं आती है, कोई भी ऐसी ट्रीटमेंट नहीं है। हाँ लेकिन जो एंटी स्मॉल पॉक्स वैक्सीन थी, पहले स्मॉल पॉक्स की बीमारी है जो छोटी माता उसके लिए वैक्सीन बनाई हुई थी, उसी को मंकी पॉक्स जिसको होता है उसको लगाई जा रही है ये वैक्सीन। तो उसमें क्या है 85 परसेंट तक इफेक्टिव देखने को मिली ये मंकी पॉक्स को जो लगाई गई है स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन। मंकी पॉक्स की वैक्सीन नहीं है ये, किसकी वैक्सीन है? स्मॉल पॉक्स स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन है। तो इस मंकी पॉक्स में भी 85 परसेंट तक इफेक्टिव पाई गई, मतलब 100 लोगों को लगाई तो 85 परसेंट तक ठीक हो गए, और 85 परसेंट तक मतलब ये 100 लोगों को वैक्सीन लगाई तो ऐसा है कि उनमें बीमारी ये नहीं हुई। फिर वैक्सीन तो प्रिवेंट करने के लिए लगाई जाती है ना कि आगे बीमारी ना हो, तो 85 परसेंट तक ये इफेक्टिव पाई गई। लेकिन एक परेशानी ये है क्योंकि स्मॉल पॉक्स 1980 में ही फ्री हो गई थी पूरा वर्ल्ड, मतलब ख़त्म हो गई थी बीमारी, तो इसका जो वैक्सीन का प्रोडक्शन भी रोक दिया था। जब बीमारी नहीं है तो वैक्सीन क्यों प्रोड्यूस करें, तो ये इसका अवेलेबिलिटी अभी नहीं है स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन की भी। करंटली क्या है, कोई ग्लोबल सिस्टम ऐसा नहीं है कि इसको पूरे वर्ल्ड लेवल पे मैनेज किया जा सके मंकी पॉक्स बीमारी को। तो वे फॉरवर्ड में क्या हो सकता है सॉल्यूशन? सॉल्यूशन ये हो सकता है, सॉल्यूशन हल कि इसका सर्वेलेंस बढ़ाया जाए, निगरानी की जाए, लोगों में अवेयरनेस फैलाई जाए और कोई भी एनिमल के वाइल्ड एनिमल या मंकी हैं स्पेशली उनके कांटेक्ट में ना आए, उससे अवॉइड करें। मंकी बंदर किसी जो ये जंगली जानवर हैं उनके कांटेक्ट में ना आए। कोई भी ऐसा एनिमल जिसको बीमारी हो रखी है उसको क्वारंटाइन करें। जैसे कोविड नाइन्टीन किसी को हो जाता है उसे क्वारंटाइन करते हैं, अलग कमरे में रखते हैं, ऐसे इसे अलग किया जाए और तीस दिन तक उसके सिम्टम देखे जाएँ, मंकी पॉक्स के लक्षण देखे जाए, हाँ हाँ कि इसे मंकी पॉक्स ही है नहीं है, उसके बाद उस पर इलाज किया जाए। और दूसरा यह है कि अभी क्या है, जैसे कोविड नाइन्टीन आई है, सबका फोकस कोविड नाइन्टीन पे ही चल रहा है और सारी बीमारियों से फोकस हट गया है, ध्यान देना हट गया है, तो जो और सारी डिसीज़ हैं, बीमारियां, उनके रिपोर्ट होनी कम हो गई हैं। तो ऐसा ना हो कि सिर्फ कोविड नाइन्टीन पे ध्यान दे के सारी बीमारियों को छोड़ें, तो इस बीमारी पे भी या और सारी बीमारी पे भी, डिसीज़ पे भी फोकस किया जाए, ये Important है अभी के टाइम में। तो यही था इस लेक्चर में बस।